हेलो दोस्तों, नमस्कार। चलिए आज जानते हैं patwari ka form जो भरे हैं वो अपना फॉर्म डाउनलोड नहीं कर पाए और Payment हो चुका है, तो वह अपना फॉर्म कैसे डाउनलोड करेंगे, तो चलिए यही जानते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि डाउनलोड करने के लिए कौन सा एप्लीकेशन नंबर चाहिए और क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले आपके मैस-, मोबाइल में मैसेज आता है, तो फर्स्ट जो मैसेज आता है वो ये एप्लीकेशन रहता है और ये पासवर्ड रहता है। लेकिन जब Payment करने के बाद इस प्रकार से मैसेज आता है, तो हमें ये एप्लीकेशन नंबर डालना रहता है और पासवर्ड जो अपन पहले आता है मैसेज में वही पासवर्ड डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालना है। तो चलिए जानते हैं। अपना कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पे सर्च करना है P E B M P G O V dot in search करना है और यहाँ पे आपका आ जाएगा सबसे ऊपर वाला वेबसाइट, इसमें क्लिक करना है। ये वेबसाइट ओपन नहीं हो पा रहा है, एक आपको मिलेगा यहाँ P E B M P online G O V dot in, इसमें क्लिक करना है और इस प्रकार से आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे आ जाना है, भुगतान ना किए गए आवेदन का भुगतान या फिर आवेदन की स्थिति की जांच करें, इसमें क्लिक करना है। और यहाँ पे अपना जो ऑनलाइन आवेदन बताया हूँ नंबर, वो यहाँ पे एंट्री करना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड जो मैसेज में आया होगा और यहाँ पे जो ये अंक दिख रहा है इसको जोड़कर यहाँ पे इंटर कर देना और यहाँ आगे बढ़ाना है। इसके बाद ओपन होकर देख सकते हो इस प्रकार से डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट प्रिंटर से कनेक्ट करके प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से patwari ka form जो फिल हो चुका है, भर चुका है, उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो कैसे लगा ज़रूर बताएं। धन्यवाद।